नमस्कार आप देख रही हैं गिताश टीवी प्रस्तुत हैं स्तमाचार आज दराग 2 अगस 2022 को उपायुक तक गड़वार रमेश घुलब की अध्यक्षता में समाहराणालाई इस्तेट सभाकक्ष में जिला इस्तरिये कृशी टास्क फोर्स की बैठक आहुत की गई सर्व प्रिथम बैठक में उपस्तेट सभी पदादिकारियों का परीचय प्राप्त कर स्वागत किया गया तद उप्रांत बैठक की करवाही शुरू की गई बैठक में चर्चा की गई कि वर्तमान समय में वर्षा कितनी हुई है एवं कौन-कौन सी फसले लगाई गई है जिले भर में वर्तमान में सिचाय की विवस्था क्या है जो धान की फसले वर्तमान में 880 हेक्टियर में लगाई गई है उसके बाद क्रशक क्या करेंगे आदी बातों पर विशेश चर्चा हुई बैठक की दौरान बताया गया कि यदि वर्षा होती है तो किसान अपने धान के फसल लगाएंगे एवं विपरीत इस्तती में दलहनी एवं तिलहनी फसले क्रशकों को लगाने की बात कही गए यदि वर्षा के आभाव में सुखार की स्तती में क्रशकों की द्वारा लगाई गई फसले सूख जाती हैं तो जारकन राज्ये फसल राहत योशना के तहट क्रशकों को प्रती एकड़ 4,000 रुपए राहत पैकेज के रूप में आधिकतम 5 एकड़ के लिए राशी मुहिया कराने के प्रावधान के बारे में बताया क्या एलुमेनियम से संबांदे सभी परकार के कारे किये जाते हैं हमारा पता है कचहरी रोल ब्लॉक के सामने नगवाम फार्ट नमबर आर गड़वा जारखन